Hello everyone, welcome to government jobs UP. इस वीडियो में हम यूपी टीचर से रिलेटेड अपडेट देखेंगे, जिसमें गवर्नमेंट लगातार कुछ ना कुछ चेंजेस ला रही है और इसमें आ, क्या चेंजेस आए हैं वो हम देखेंगे। तो उत्तर प्रदेश में माध्यमिक शिक्षा स्कूलों में भर्ती के लिए अब शिक्षकों को त्रिस्तरीय अध्यापक पात्रता परीक्षा टीईटी पास करनी होगी। इसके लिए टीईटी तीन यानी तीसरे स्तर की परीक्षा कराए जाने पर विभाग विचार कर रहा है और सरकारी और सहायता प्राप्त के साथ ही प्रदेश के कक्षा नौ से बारह तक के सभी हाई स्कूलों व इंटर कॉलेजों में भी ये व्यवस्था लागू हो सकती है। विभाग की ओर से गठित कमेटी इस पर विचार कर रही है। नियुक्ति परीक्षा में शुचिता व पारदर्शिता लाने के लिए अन्य नए नियमों को लागू करने के लिए भी विचार कर रही है। विभाग की माने तो इसका खाका 2021 से 22 के शैक्षिक सत्र में तैयार हो जाने की उम्मीद है। 2023 के बाद होने वाली भर्तियों में टीईटी अनिवार्य करने पर भी विभाग विचार कर रहा है। नई शिक्षा नीति के तहत यह लागू किया जा सकता है। अभी तक कक्षा एक से आठ तक के लिए दो अलग अलग स्तरों की टीईटी परीक्षा पास करनी होती है। कैसे कैसे होगा टीईटी लागू? यहाँ पे नई व्यवस्था लागू करने के लिए एलटी ग्रेड के शिक्षक सेवा नियमावली में संशोधन किया जाना अनिवार्य होगा। अभी तक सरकारी स्कूलों में भर्ती लोक सेवा आयोग और सहायता प्राप्त स्कूलों में माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग लिखित परीक्षा संपन्न कराकर करता है। और टेट थ्री को लागू करने के बाद संशोधन के तहत शिक्षकों को पहले टीईटी भी पास करना होगा। इसके अलावा शिक्षक भर्ती के लिए लिखित परीक्षा, शैक्षिक गुणांक के अलावा साक्षात्कार व पढ़ाने के प्रदर्शन को भी जोड़ने के लिए कमेटी की सिफारिश पर विभाग जो है विचार कर रही है। इसका मतलब कि यहाँ पे टेट का एग्ज़ाम तो देना ही होगा, उसके बाद जो वैकेंसीज आएगी उसमें आपको रिटन एग्ज़ाम देने के बाद इंटरव्यू होगा एंड इंटरव्यू के बाद भी आपका जैसे हम अभी प्राइवेट में ट्रायल देते हैं उस तरह से जाकर आपको डेमो या पढ़ाकर आपको दिखाना होगा कि आप किस तरह से क्लास में पढ़ा पा रहे हैं। तो ये भी एक इन, इन सारे स्टेप्स को भी जोड़ दिया गया है टेट थ्री में। एंड अभी तक लोक सेवा आयोग द्वारा संपन्न कराकर लिखित परीक्षा के आधार पर भर्ती की जा रही है। कक्षा एक से पाँच तक और कक्षा छः से आठ तक के लिए अलग अलग अध्यापक पात्रता परीक्षा होती हैं, जिसे बेसिक शिक्षा विभाग व माध्यमिक शिक्षा विभाग द्वारा संपन्न कराया जाता है। यदि टेट थ्री लागू होता है तो यह तीसरे स्तर की परीक्षा होगी, जो हाई स्कूल और इंटर कॉलेजों के लिए मान्य होगी। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा परिषद और परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रयागराज के मध्य समन्वय स्थापित करना अति आवश्यक होगा। क्या होंगे फ़ायदे? यहाँ पे अध्यापक पात्रता परीक्षा से योग्य शिक्षक तो मिलेंगे ही, साथ ही योगी सरकार जो शिक्षा में गुणवत्ता लाना चाह रही है, प्रतिस्पर्धा कठिन होने से योग्य शिक्षकों के आने से वह भी पूर्ण हो जाए, हो पाएगा और इससे पढ़ाई और शिक्षकों की गुणवत्ता सुनिश्चित हो तो होगी ही, साथ ही नौनिहालों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा भी मिलेगी। योगी सरकार के द्वारा S T जांच में शिक्षकों की भर्ती में फर्जी प्रमाण पत्रों के आधार पर नौकरियां पाने के सैकड़ों मामले सामने आ चुके हैं, क्योंकि भर्तियां सिर्फ और सिर्फ शैक्षणिक गुणांक के आधार पर हो रही थी। योगी सरकार शिक्षा व्यवस्था में तकनीक के आधार पर शिक्षक के खाली पदों की संख्या के आकलन के लिए पूर्णतया तकनीकी आधारित व्यवस्था लागू करने के लिए पूरी मशक्क़त कर रही है। माध्यमिक शिक्षा विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि मानव संपदा पोर्टल व अन्य स्रोतों में माध्यमिक शिक्षा विभाग में 2025 तक होने वाली सभी शिक्षकों व शिक्षणेतर कर्मचारियों की रिक्तियों की गणना जून 2021 तक हर हाल में पूर्ण कर कर लेगा और चयन करने वाली संस्था को समय सीमा के अंदर प्रस्ताव भेजकर कैलेंडर को लागू कराने के लिए प्रतिबद्ध रहेगा। शिक्षा भर्ती का वर्ष भर वर्षवार कैलेंडर भी इस बार से बनाया जाएगा। तो शिक्षा विभाग को काफ़ी सुधार तो किया ही जा रहा है, मगर अब UP में शिक्षक बनना इतना आसान नहीं होगा। कई सारे उसके चरण इसमें जोड़ दिए गए हैं और साथ ही इसके शिक्षक भर्ती से रिलेटेड आपको वर्ष भर का कैलेंडर भी जारी कर दिया जाएगा, जिससे आपको ये सुविधा होगी कि कौन सा एग्ज़ाम कब है और उसके अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशन कर सकेंगे और आगे के आने वाले वर्षों में आप किस तरह से तैयारी करेंगे वर्ष भर में, उससे रिलेटेड अपडेट इसमें मिल जाएगी जो कैलेंडर जारी होगा। तो ये हमारी शिक्षा से रिलेटेड UP में टीचिंग जो वैकेंसीज आती हैं उससे रिलेटेड अपडेट है। ऐसी हमारी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए और मेरे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.